मुंबई लोकल ट्रेन के दरवाजे पर लटक करयात्रा कर रहा है युवक की पट्रियों पर गिरने का एक वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ये घटना गुरुवार सुबे करीब साड़े नौ बजे कलावा और थाने रेलवे स्टेशन के बीच की बताई जा रही है घायल उवक की पहचान दानिस हुसेन 18 वर्ष के रूप में की गई है जो ट्रेन से दादर जानने के लिए निकला था सरकारी रेलवे पुलिस की एक अधिकारी ने बताया है कि घायल को अस्पताल में भरती करा दिया गया है जहां उसकी हालत इस्तिर बनी हुई है मुंबई लोकल ट्रेन में सवार दानिस दरवाजे पर अन्यात्रियों के साथ लटका हुआ था तभी दानिस बाहर की ओर चुपता है जिससे वो पॉल से टकरा कर पट्रियों पर गिर जाता है पुलिस अधिकारी उने बताया है कि दानिस कलावा के भासकर नगर में रहता है उसके पैर हाथ में चोटे आई हैं गटना के करीब 20 मिनिट बाद उसके रिष्टेदार उसे अस्पताल ले गए हैं उन्होंने कहा है कि इस गटना के संबंद में मामला दर्च कर जाच करी जा रही है विरू रिपोर्ट आई पिएन